नमस्ते, मेरा नाम है साइली और manache shlok, उसका अर्थ और मतितार्थ बताने के लिए मैं ये podcast शुरू कर रही हूँ। सबसे पहले हम manache shlok का इंट्रोडक्शन यानी उसका उगम जानेंगे। manache shlok यह मन के लिए कहे गए श्लोकों का संचय है। इसे श्री samarth ramdas इन्होंने कहा है। श्री samarth ramdas swami इनका जन्म गोदावरी नदी के किनारे जाम्ब इस गांव में हुआ। मध्यान्ह के समय रामनवमी के दिन 1530 में उनका जन्म हुआ। उनका नाम नारायण था। उनके पिता का नाम सूर्यकांत ठोसर ऐसा था। माँ का नाम रेणुबाई। बचपन में नारायण खेलकूद में व्यस्त थे। बारहवें साल उनको वैराग्य उत्पन्न हुआ और वह घर छोड़कर चले गए। उन्होंने उग्र तप किया। स्वयं प्रभु श्री राम ने उनको दर्शन देकर उपदेश किया। उसके बाद रामदास बनकर अपना जीवन उन्होंने व्यतीत किया। 1603 के माघ मास के अंदर नवमी के दिन उन्होंने समाधि ली। श्री समर्थ ने तत्कालीन परिस्थिति के अंदर समाज में धर्म जागृति करने के लिए राम उपासना और धर्म रक्षण करने के लिए बल उपासना पे भर दिया। लोगों को संबोधित किया और उसी के निगडित काम किया। उन्होंने रामदासी संप्रदाय की स्थापना करके संगठना खड़ी की। गांव-गांव जाकर अखाड़े और हनुमान मंदिर खड़े किए। उन्होंने dasbodh, manache shlok, करुणाष्टके, पदों और आरतियां इत्यादि विपुल काव्य रचना की। समाज ने सावधानी से परमार्थ कैसे करना चाहिए इसका ज्ञान उन्होंने दिया है। स्पेशली dasbodh और manache shlok यह एक और परमार्थिक जीवन यशस्वी करने के लिए बहुत उपयुक्त है। manache shlok इस ग्रंथ में 205 श्लोक रहकर वह भुजंग प्रयात छंद में लिखे गए हैं। यह किताब marathi भाषा के अंदर है। श्री समर्थ ने manache shlok में मानवी मन को उपदेश दिया है। इसे मनोबोध ऐसा भी नाम है। मनुष्य के विचार और आचार को प्रेरणा देने के लिए काम मन ही करता है। मन चंचल है, वह विकारों को जल्द से जल्द स्वीकार लेता है। भक्ति के लिए और परमार्थ के लिए मन पर अच्छे संस्कार और उसे मजबूत करना पड़ता है। मन की शक्ति ही मनुष्य को परमार्थिक प्रगति करने के लिए मदद करती है। यह बात पहचान कर श्री समर्थ ने यह सब चीजें सिर्फ मानवी मन को समझाकर कही गई है। अब हम देखेंगे पहला श्लोक।
गणाधीश जो ईश सर्वा गुणांचा, मुळारंभ आरंभ तो निर्गुणाचा। नमो शारदा मूळ चत्वार वाचा, गमू पंथ अनंत या राघवाचा। इसका अर्थ है, जो इंद्रियों का स्वामी है, जो सत, रज, तम ये तीन गुण की स्थापना करने वाला है और जो निर्गुण का आरंभ है, ऐसे गणेश को और परा, पश्यंती, मध्यमा और वैखरी यह चार बोलियों का मूल रहने वाली माँ शारदा को नमन करती हूँ और अनंत स्वरूप रहने वाले ईश्वर का मार्ग कहती हूँ। इसका मतितार्थ बिल्कुल सरल है। गणेश जी और माँ शारदा का वंदन कर कर आनंद स्वरूप में रहने वाले ईश्वर का मार्ग मैं बताने जा रही हूँ। samarth ramdas ने पहले श्लोक द्वारा ईश्वर का नाम स्मरण कर कर आगे के श्लोक बताए हुए हैं।